नमस्ते छात्रों तो हमने पहले दो वीडियो देखे थे। बहुत सुंदर सी हम कविता देख रहे थे। कविता का नाम है, आपको तो पता ही है, सुई मेरी छोना रे, जो कि डॉक्टर श्रीपाद जी ने लिखी हुई ये जो सुंदर सी कविता है। तो देखिए छात्रों, हमने जो कि जो कवि है डॉक्टर श्रीपाद जी, इनके बारे में भी हमने जानकारी देखी थी, उनका परिचय देखा था। और ये कविता में जो सुई मेरी छोना रे, ये जो कविता है, ये प्रस्तुत कविता में लोरी के माध्यम से माँ का वात्सल्य भाव यहाँ ये कविता में प्रकट किया गया है। तो छात्रों, हमने कुछ पंक्तियाँ भी देखी थी, मैंने आपको गाकर भी सुनाई थी। उसके बाद हमने जो कि कुछ पंक्तियाँ भी मैंने आपको हर पंक्तियों का अर्थ आपको बताया था। तो देखिए छात्रों, सबसे पहले मैं कल जितने भी पंक्तियाँ हमने देखी थी वह पंक्तियाँ फिर से मैं आज दोहराऊंगा। सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि आज हम देख रहे थे कक्षा छठी, सब्जेक्ट है हिंदी, कविता देख रहे थे सुई मेरी छोना रे, जो कि हिंदी सुलभ भारती छठा छठी कक्षा की हम क्या देख रहे थे, सुई मेरी छोना रे। तो देखिए छात्रों, ये कविता देखते समय सबसे पहले हम देखेंगे जो कि यह कविता में आने वाले शब्दार्थ, जो कि मुश्किल वर्ड्स है, वह मुश्किल वर्ड्स सबसे पहले हम देखने वाले हैं छात्रों। तो शुरुआत करता हूँ पहले जो कि वर्ड से, शब्दार्थ से। देखिए, छोना, छोना यानी नन्ना सा बच्चा, नन्ही सी बच्ची। उसके बाद सेकंड है दीट, दीट यानी दृष्टि, नज़र। उसके बाद चांदनिया, चांदनिया यानी चंद्रमा का प्रकाश। उसके बाद अनहोना, अनहोना यानी अद्भुत। उसके बाद दिठोना, दिठोना यानी गाल पर लगाई जाने वाली काली बिंदी। उसके बाद लोरी, लोरी के लोरी यानी बच्चों को सुलाने के लिए गाए जाने वाला गीत। उसके बाद आंगनिया, छोटा सा आंगन, आंगन यानी क्या, तो छोटा सा आंगन। उसके बाद सलोना, सलोना यानी सुंदर। और आखिरी वर्ष है सैर, सैर यानी भ्रमण। ये थे सोई मेरी छोना रे इस कविता में आने वाले मुश्किल शब्दार्थ। क्या थे? मुश्किल शब्दार्थ। तो कल हमने कुछ पंक्तियाँ देखी थी, वह फिर से मैं दोहराता हूँ, आपको बताता हूँ कौन सी कौन सी पंक्तियाँ देखी थी हमने।
मेरा गेंद खिलौना रे, सोई मेरी छोना रे। क्या? मेरा गेंद खिलौना रे, सोई मेरी छोना रे। झूला झूले सोने का, झूले रेशम की डोरी, मीठे सपनों में खोई, सुन सुन परियों की लोरी। मेरा दीठ दिठोना रे, सोई मेरी छोना रे। उसके बाद की पंक्तियाँ यहाँ तक हमने अर्थ देखे थे। उसके बाद के भी कुछ पंक्तियाँ हमने देखी थी, उनका भी अर्थ देखा था। कौन सी देखी आगे? चाँद सितारे जाग रहे हैं, नाच रही है चांदनिया। क्या? चाँद सितारे जाग रहे हैं, नाच रही है चांदनिया, फूल खिले हैं चांदी के, फूली मेरी आंगनिया। मेरा दीठ दिठोना रे, सोई मेरी छोना रे। तो यहाँ तक जो कि पेज नंबर तेईस तक हमने सारी की सारी पंक्तियाँ देखी थी और पंक्तियों का अर्थ भी हमने देखा था। तो देखिए छात्रों, तो कल हमने देखा था कि एक नन्हा सा बच्चा जो कि जो सोने का जो झूला है और उसको वह झूले को रेशम की जो डोर है उसमें मीठे सपनों में खो रहा है। क्यों? क्योंकि उसकी माँ उसे क्या सुना रही है? तो परियों की लोरियाँ उसे सुना रही है। इसीलिए वह नन्हा सा बच्चा क्या कर रहा था? तो मीठे सपनों में सो रहा था। उसके बाद हमने देखा चाँद सितारे जाग रहे हैं, नाच रही है चांदनिया, फूल खिले हैं चांदी के, फूली मेरी आंगनिया। मेरा दीठ दिठो नारे, सोई मेरी छो नारे। जो कि ऐसा ऐसा लग रहा है कि सारे के सारे आँगन में चाँद सितारे जाग रहे हैं। किसके लिए? तो ये छोटे से नन्हे से बच्चों के लिए। और हमें तो ऐसा लग रहा है, माँ को तो ऐसा लग रहा है कि मेरा जो आँगन है वो सारा का सारा आँगन किससे खिला है? तो फूलों से खिला हुआ है। ऐसा किसे लग रहा है? उसके माँ को लग रहा है। तो जो देखिए छात्रों, हमने पेज नंबर तीस की, की सारी की सारी पंक्तियाँ हमने देखी थी। उसके बाद हम अगले पेज पर जाएँगे जो कि मैं आपको सुरलय में गाकर बताने वाला हूँ। देखिए छात्रों, जब भी हम पंक्तियों का अर्थ देख रहे हैं, आपको ध्यानपूर्वक आपको ये सारी की सारी अर्थ सुनना है। और सुनने के बाद आपको मैंने कल के वीडियो में भी बताया था, जिन्हें भी जिन छात्रों को कोई दिक्कत आए तो वह कमेंट बॉक्स में अवश्य लिख सकते हैं। तो देखिए अगली पंक्तियाँ जो कि आपको पेज नंबर 24 निकालना है छात्रों, 24 पर दिए गए जो भी आपको चित्र भी दिया गया है, जो कि एक माँ अपने लाडले को अपने सीने से लगा रही है। तो ये सारी की सारी पंक्तियाँ वह देख सुनने जो कि सुंदर आवाज़ों में सुनने भी वाले हो और जो कि उसका अर्थ भी मैं आज आपको बताने वाला हूँ। तो देखिए, मे, मेरा सुख अनहोना रे, सोई मेरी छोना रे, गीत सुनाए सोए तू, तू सोए और मैं गाऊँ, मेरा दीठ दिठो ना रे, सोई मेरी छोना रे। जागे खेले रूठे तू, हंस हंस तुझे मनाऊँ मैं, खिलौनों की दुनिया की सैर तुझे करवाऊँ मैं, मेरी प्यारी सलोनी रे, सोई मेरी छोना रे। तो देखिए छात्रों, तो ये सारी की सारी पंक्तियाँ आज हम देखने वाले, जो कि हमने पिछली भी पंक्तियाँ देखी थी, जो कि मैंने आपको सारे के सारे पंक्तियों का अर्थ आपको सुन सुनाया था, बताया था। तो आज हम देखने वाले मेरा सुख अनहोना रे, ये जो कि पेज नंबर 24 पर दी गई सारी की सारी पंक्तियों का अर्थ देखने वाले। तो अपने अपने किताबें निकालिए और देखिए, मेरा सुख अनहोना रे, सोई मेरी छोना रे। अनहोना जो कि आपको तो पता ही है, अनहोना जो कि आपको मैंने हर वर्ष दिए हैं, वह वर्ष में आपको देखना। अनहोना यानी जो कि मे, मेरा भी जो सुख है वो किसे लग जाए, मेरे लाडले को। मेरा सुख अनहोना रे, या मैं इतनी खुश हूँ मेरे लाडले के लिए, इतनी खुश हूँ कि आप सोचिए मत। सोई मेरी छोना रे, मेरी जो लाडली है वो क्या कर रही है, छोना यानी जो कि छोना मैंने आपको जो वर्ड दिया है, देखिए आपको हर वर्ष दिए गए हैं जो कि आपको देखना है। छोना यानी नन्ना सा बच्चा, उसके बाद सोई मेरी यानी मेरी लाडली। तो ये सारी के सारी आपको ये वर्ड्स आपको देखने हैं और उनका अर्थ आपको निकालना है, देखना है। मेरा सुख अनहोना रे, सोई मेरी छोना रे, जो कि मेरा भी जो सुख है वो सारा का सारा मेरे लाडली को लग जाए, मेरे लाडले को लग जाए, इसीलिए मैं जो कि मेरी जो बेटी है, जो लाडली है, सोई मेरी छोना, मेरी लाडली है, वो लाडली के लिए मैं दुआ करती हूँ, ऐसी वह यह पंक्तियों में कह रही है। गीत सुनाए सुनाऊं सोई तू तू सोए और गाऊं मैं, मेरा दीठ दिठोना रे, सोई मेरी छोना रे। देखिए, गीत सुनाए सोए तू, जब मैं मेरी लाडली कहाँ सोई थी, सारे के सारे बच्चों को पता है। मेरी जो लाडली है वह झूले में, जो कि सोने का झूला है, वो सोने के झूले में क्या कर रही है, मीठे सपनों में वो सो रही है और उसे रेशम की डोर है और उसे लोरिया कौन सुना रही है, तो उसकी जो लाडली की माँ उसे लोरिया सुना रही है। लेकिन कौन सी लोरिया, तो परियों की लोरिया कौन सुना रही है, उसकी माँ। देखिए, गीत सुनाए सोए तू तू सोए और गाओ मैं, मेरा दीठ दिठो ना रे, सोई मेरी छोना रे। देखिए, माँ अपने लाडली को कह रही है, मैं आपको इतने गीत सुनाऊँगी, इतने गीत सुनाऊँगी कि आप सो जाओगी। देखिए, गीत सुनाओ सोए तू, अब माँ क्या सो सुना रही है अपने लाडले को? तो लोरिया सुना रही है। और वही गीतों में, वही लोरियों में मेरा जो लाडला है वो सो रहा है। तू सोए और मैं गा गाऊँ मैं। देखिए, आप सोती रहे मेरी लाडली लाडली को जो माँ क्या कह रही है, तो मेरी लाडली सोती सोते ही रहे, लेकिन कब? जब मैं उसे सुंदर सुंदर गीत सुनाऊँगी, सुंदर सुंदर लोरियाँ सुनाऊँगी, तब मेरी लाडली सो जाएगी जल्दी से। आपको तो पता है, जो नन्हे नन्हे छोटे छोटे बच्चे होते हैं छात्र, वह जो कि बहुत दिन भर, जो कि आपको तो पता ही है, जो इधर उधर घूमते हैं, जैसे कि घर घर में, और कभी कभी तो वो ज़्यादा ज़्यादा रोते हैं, तो तब उसकी माँ क्या करती है, उसे झूले में डालती है, उसे लोरियाँ सुनाती है, और लोरियाँ सुनाने के बाद वह नन्हा सा बच्चा सो जाता है। देखिए, सोए, देखिए, मेरा सुख अनहोना रे, सोई मेरी छौना रे, गीत सुनाए सोए तू, तू सोए और गाऊँ मैं, जो कि मैं आपको गीत सुनाते जाऊँ और मेरा जो लाला है वह जल्दी से जल्दी सो जाएगा। मेरा दीठ दिठोना रे, सोई मेरी छौना रे। देखिए, मेरी जो लाडली है, दीठ यानी नज़र, दिठोना यानी जो कि जो नन्हे, जो नन्हा सा बच्चा होता है उसके गाल पर लगाया जाया काला टीका, उसे दिठोना कहते हैं। मेरा दीठ दिठोना रे, सोई मेरी छौना रे। मेरी जो लाडली है वो लाडली को किसी की नज़र ना लगे, इसलिए मैं क्या कर रही हूँ, तो मेरे लाडली को मेरे ग, उसके गाल पर एक काला टीका लगा ल, लगा रही हूँ। सोई मेरी छौना रे। इसी प्रकार मेरी लाडली क्या कर रही है, तो मेरी जो लाडली है, नन्ही सी बच्ची है, वह क्या कर रही है छात्रों, तो वह सो रही है। तो देखिए, हमने छह पंक्तियाँ देखी अभी आगे की पंक्तियाँ देखिए पेज नंबर चौबीस पर। देखिए छात्रों, आगे की पंक्तियाँ देखिए। जागे खेले रूठे तो हंस हंस तुझे मनाऊं मैं। देखिए कितनी सुंदर सी पंक्तियाँ यहाँ पर डॉक्टर श्रीपाद जी ने लिखी हुई है। जागे खेले रूठे तो हंस हंस तुझे मनाऊं मैं, खिलौनों की दुनिया की सैर तुझे करवाऊं मैं। मेरी प्यारी सलोनी रे, सोई मेरी छौना रे। देखिए, जब तो जागे खेले रूठे तो, देखिए जब आप खेलती रहे जागती रहे, कभी कभी रूठ, कभी आपको तो पता ही है, कभी कभी नन्हे नन्हे बच्चे बहुत रूठते हैं, नाराज़ हो जाते हैं। वह कभी जो हट्टी होते हैं इसीलिए वह कभी कभी नाराज़ होते हैं, कभी खेलते हैं, कभी जागते, जो आपको तो पता ही है। तो उस समय मैं तुम्हें कैसे मनाऊँगी, हंस हंस तुझे मनाऊं मैं। मैं तुम्हें जैसे कभी तू रूठती रहे, कभी खेलती रहे, मैं तुझे कैसे मनाऊँगी, तो हंस हंस कर तुझे मनाऊँगी मैं। मेरे लाले रोना मत, जो कि हंस हंस उसे, आपको तो पता ही है, जो माँ माँ की ममता बड़ी प्यारी सी होती है और उसे जो नन्हे से सारे के सारे जो भी बड़े व्यक्ति हो या छोटे छोटे बच्चे हो, बच्चों बहुत प्यारे लगते हैं, बहुत सुंदर लगते हैं। इसीलिए और माँ को तो सबसे प्यारे ही होते हैं। कैसा भी उनका जो लाडला हो, लेकिन उनके लिए कैसा होता है, प्यारा सा ही होता है। तो देखिए माँ कैसे मना रही है उसे, तो हंस हंस कर। जब उसका जो नन्हा सा बच्चा है कभी खेलता रहे, कभी रूठता रहे, कभी जागता रहे, तभी भी उसे उसकी माँ क्या कर रही है, हंस हंस तुझे मनाऊं मैं। देखिए दो पंक्तियाँ देखिए, जागे खेले रूठे तू, हंस हंस तुझे मनाऊं मैं। ये दो पंक्तियों का अर्थ देखा हमने। निचली पंक्तियाँ देखिए छात्रों, खिलौनों की दुनिया की सैर तुझे करवाऊं मैं। खिलौना आपको तो पता ही है, जो नन्हे नन्हे बच्चे होते हैं उनको सबसे प्यारा क्या होता है, खिलौना। आपको तो पता ही है, बहुत आपके भी बचपन के बहुत सारे खिलौने होते होंगे, आज भी घर पर होंगे, आज भी आप खेलते हो, कभी रूठते हो। तो इसी प्रकार देखिए उसकी माँ क्या कर रही है, खिलौनों की दुनिया की, जो जहाँ पर बहुत सारे ऐसे खिलौने हो, वह दुनिया की सैर, सैर यानी क्या, भ्रमण, भ्रमण यानी आपको वहाँ पर मैं लेकर जाऊंगी, वहाँ पर आपको घुमाऊंगी। कहाँ पर, जहाँ पर जो कि जो दुनिया ही खिलौनों की हो। आपकी दुनिया खिलौनों की है क्या? तो नहीं। तो जहाँ पर ये दुनिया है, देखिए ये काल्पनिक कल्पना की गई है यहाँ पर, खिलौनों की दुनिया की सैर तुझे करवाऊँ मैं। मेरी जो नन्ही सी बच्ची है, मेरा लाला है, मैं उसे क्या करूँगी, तो जहाँ जो ऐसी दुनिया है जहाँ पर बहुत सारे ऐसे खिलौने हो, वह खिलौनों की मैं मेरे लाडले को, लाडले को मैं क्या करवाऊंगी, सैर। सैर मैंने आपको वो वर्ड दिया था, सैर यानी भ्रमण, वहाँ पर मैं जो कि सैर करवाऊंगी। किसकी, मेरे लाडले को ही, मेरे ला जो लाडला है या लाडली है उसकी मैं क्या करवाऊंगी, सैर करवाऊंगी। मेरी प्यारी सलोनी रे, सोई मेरी छौना रे। मेरी प्यारी सलोनी, सलोनी यानी सुंदर। तो मेरी जो प्यारी सी, जो नन्ही सी, जो जो लाडली है, जो नन्हा सा लाडला है, वो मेरी कैसा है, जो कि बहुत प्यारा है। सलोना मेरा बहुत सुंदर सा मेरा लाडला है। और इसी प्रकार सोई मेरी छौना रे, इसी प्रकार मेरी जो लाडली है वह क्या कर रही है, झूले में सो रही है। देखिए तो छात्रों, फिर से हमने छह पंक्तियों का अर्थ देखा। कौन से कौन से पंक्तियाँ देखी हमने अभी? जागे खेले रूठे तू, हंस हंस तुझे मनाऊं मैं, खिलौनों की दुनिया की सैर तुझे करवाऊं मैं, मेरी प्यारी सलोनी रे, सोई मेरी छौना रे। ये ये पंक्तियाँ हमने अभी देखी थी, इनका अर्थ भी देखा था। तो यहाँ पर ये सुंदर सी जो कविता है, जो कि डॉक्टर श्रीपाद जी ने लिखी हुई जो सुंदर सी कविता है, वह कविता यहाँ पर समाप्त हुई। पर इसके आधार पर आपको मैं दो सवाल यहाँ पर दे रहा हूँ अभी, वह सवाल आपको लिखना है। ऐसा सोचिए, एक पहला सवाल आपके लिए, जब आपको परी मिल जाए तो। पहला सवाल क्या है? जब आपको परी मिल जाए तो आप क्या करोगे? इसके इसके तौर पर आपको कम से कम पंद्रह पंक्तियाँ यहाँ पर लिखनी है। तो सारे के सारे, या उसके अलावा आप, आपको अपने परिवार के जो प्रिय व्यक्ति है, इनके बारे में आपको कम से कम पंद्रह पंक्तियाँ लिखना है। दो सवाल आपके लिए छोड़कर जा रहा हूँ। कौन से पहला सवाल? तो जब परी आपको मिल जाए तो इसके बारे में आपको पंद्रह पंक्तियाँ लिखनी है, या अपने परिवार के प्रिय व्यक्ति के लिए आपको जो कि पंद्रह से पच्चीस तक पंक्तियाँ आपको लिखनी है, जो कि आपके परिवार में सबसे प्रिय व्यक्ति हो, तो उसके बारे में भी आपको लिखना है। तो यहाँ तक के लिए छात्रों आज रुकेंगे, कल अगले वीडियो में हम अगले पार्ट के साथ आएंगे। यहाँ तक के लिए रुकेंगे, धन्यवाद।